हाय, मैं रितु, grihinikinaukri में आप सभी यूट्यूब दोस्तों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं mushroom dum biryani बनाऊंगी। इसे बनाने के लिए मैं आधा किलो बासमती चावल ली हूँ और उसे अच्छे से धो ली हूँ और उसे पंद्रह मिनट के लिए मैं अलग करके रख दी हूँ। बाद में इसे पकाऊंगी। और जो बर्तन मैं ली हूँ बिरयानी पकाने के लिए, उसका बेस बहुत ही मोटा है और उसकी जो गहराई है वो भी काफ़ी अच्छी है। हमें इसी तरह का बर्तन चाहिए। बेस मोटा रहेगा तो उसमें दम अच्छे से लगेगा और कोई भी चीज़ जब हम उसमें फ्राई करेंगे ना तो वो जलेगा नहीं। अब इसमें मैं दो बड़े चम्मच देसी घी ली हूँ। तो इसका बेस काफ़ी मोटा है तो इसमें मैं कोई भी चीज़ डालूंगी तो वो जल्दी से नहीं जलेगा। और एक चम्मच मैं इसमें अब सहजीरा मिला रही हूँ। यदि आपके पास सहजीरा नहीं है तो आप नॉर्मल जीरा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो तेज़ पत्ता ली हूँ और दो बड़ी इलायची ली हूँ जो कि काले कलर का होता है, और एक बड़ी सी स्टार फूल ली हूँ। यदि आपके पास बड़ा नहीं है तो आप दो छोटा ले सकते हैं। और दो एक एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा ली हूँ। थोड़ा सा बढ़ घट सकता, नाप के तो एकदम मेज़रमेंट नहीं हो सकता। इसमें पाँच छः मैं लवंग डाली हूँ, दो छः छोटी इलायची और, अ, चार पाँच जो है, अ, काली मिर्च डाली हूँ। कोई भी चीज़ एकदम गिन के नहीं कर सकते हैं, एक दो बढ़ घट सकता है। अब इसका हल्का सा जब कलर चेंज हो जाएगा तब प्याज डालूंगी। तो इस कलर चेंज होने के लिए इसे चार से पाँच सेकेंड ही चाहिए होता है। यहाँ मैं जो है तीन मीडियम साइज़ के प्याज को पतली पतली काटी हूँ, स्लाइस काटी हूँ, इसका मैं चॉप नहीं की हूँ इसे। तो ये भूनने में काफ़ी अच्छा होता है। जब इसे भूनेंगे तो ये एक जैसा पूरा हो जाएगा। तो हमें, हमें इसे जो है ना बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। यहाँ मैं चार सौ ग्राम मशरूम ली हूँ, जो सबसे छोटे साइज़ की है उसे मैं साबुत रख दी हूँ, जो उससे थोड़ी बड़ी साइज़ की है उसे मैं बीच से कट कर दी हूँ, और जो बहुत बड़ी साइज़ की है उसे मैं चार टुकड़ों में कर दी हूँ। और इसका जो स्टेम है उसे भी मैं सेपरेट करके रख ली हूँ, काट करके रखी हूँ। इन सभी चीज़ों को मैं पहले ही साफ़ कर ली थी। ये देखिए प्याज जो है वो भून के तैयार हो गया है। अब इससे ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है, बस इतना ही हमें चाहिए। दो तीन हरी मिर्च को बीच से मैं एक चीरा लगा के उसमें डाल रही हूँ। ये आप डाल भी सकते हो और नहीं भी, ये आपकी मर्ज़ी है। अब इसमें मैं सभी जो पाउडर वाले मसाले होते हैं वो मिलाऊंगी। तो एक चम्मच मैं हल्दी ली हूँ और एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च है ये, आप मिर्ची अपने हिसाब से डालें। और यहाँ मैं डेढ़ चम्मच बिरयानी मसाला ली हूँ। यदि आप बिरयानी मसाला नहीं डालना चाहते तो आप इसमें धनिया का पाउडर और गरम मसाला का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली हूँ। अब इन सभी मसालों को चार से पाँच सेकेंड भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और इसमें मैं दो छोटे साइज़ की टमाटर जो है उसे भी पतली पतली काट ली हूँ और उसे भी भून लेती हूँ। तो इसे भूनने के लिए दो से तीन मिनट चाहिए। तो तीन मिनट के बाद मैं इसमें आधा शिमला मिर्च को चरखुट चरखुट काटी हूँ, मीन्स चौकोर काटी हूँ और उसे इसमें मिला देती हूँ। शिमला मिर्च को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, उसे सॉफ्ट नहीं करनी। तो एक सेकेंड, एक आई मीन एक मिनट भूनने के बाद इसमें मैं दही मिलाऊंगी। तो दही जो है मैं यहाँ पे तीन सौ ग्राम ली हूँ। दही में पानी बिल्कुल नहीं मिलाना है, गाढ़ी दही लेनी है और उसको अच्छे से फेंट लेना है। फेंटने के बाद ही उसे इसमें मिलाएं और इसे मिलाते रहें, चलाते रहें, नहीं तो दही फट सकती है। तो इसे चलाते रहना है। तो दो तीन मिनट इसे भून लेती हूँ। जब तक वो पकता है तब तक मैं इसे इधर दूसरा काम कर लेती हूँ। एक छोटी सी कटोरी ली हूँ, उसमें दूध ली हूँ और दस बारह सैफरॉन ली हूँ, केसर, उसे भी साइड में रख देती हूँ। ये वो बाद में इस्तेमाल आएगा। अब क्या करूँगी, ये जो हमारा मसाला था वो अच्छे से पक चुका है, तो उसमें जितना भी हमारा मशरूम है उन सभी को मिला रही हूँ। जो मैंने स्टेम काट के रखा था ना, वो भी मैं इसमें मिला दूँगी। आप यदि इसे यूज़ करना चाहें तो यूज़ करें, नहीं तो नहीं यूज़ करें। मैं इसे अच्छे से साफ़ कर ली थी इसीलिए यूज़ कर रही हूँ। अब इन सभी को भी हमें जो है दो से तीन मिनट ही पकाना है। इसमें थोड़ा ही नमक ऐड करें, क्योंकि चावल जो हम पकाएंगे ना उसमें भी हम नमक ऐड करने वाले हैं। तो इसमें स्वाद अनुसार नमक मैं डाल दी। ये देखिए पंद्रह मिनट के बाद चावल जो है अच्छा हो गया है। अब पानी को उबाल लेती हूँ। इसमें पानी उबलते पानी में मैं एक चम्मच तेल मिला देती हूँ। नमक और तेल मिलाऊंगी तो तेल जो है चावल को चिपकने नहीं देगा एक दूसरे में, और नमक से चावल में हल्का स्वाद आ जाएगा। तो चावल को बहुत नहीं पकाना है, जब तक चावल पकता है तब तक मैं इसे इधर काजू भून ले रही हूँ और दो प्याज जो है उसे भूनूंगी। तो ये जो प्याज मैं भून रही हूँ इसे बहुत गोल्डन ब्राउन करना है, इसे भून के बाद में यूज़ करना है। तो ये देखिए चावल पकते पकते तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। चावल जो है पूरा नहीं पकना चाहिए, वो आधा ही पका होना चाहिए। अब मैं गैस ऑफ करके इसमें एक मुट्ठी धनिया पत्ता बारीक कटी हुई और आधा मुट्ठी पुदीने के जो पत्ते हैं वो डाल रही हूँ। अब इनको मैं क्या करूँगी, मिला के पानी इसका निकाल दूँगी। इधर मशरूम भी पकते पकते तीन से चार मिनट ले चुका है और हमें मशरूम को भी बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, आधा ही पकाना है। तो अब इस समय इसमें चावल मिलाऊंगी। तो चावल जो है जब मैं पानी से निकाली हूँ तो किस तरह का दिखता है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपका है, बिल्कुल फैला फैला चावल है। हमें इसी तरह का चावल चाहिए। एक चावल के दाने को मैं दबा के भी दिखा देती हूँ। ये चावल के दाने पूरी तरह मैश नहीं होनी चाहिए, वो टुकड़े में टूट जाना चाहिए। ये देखिए, ये दो से तीन टुकड़े में टूट जाएगा, तो मतलब हमें चावल इसी तरह का चाहिए, बहुत नहीं गलाना है। अब मशरूम हो चुका है, मसाला तैयार हो चुका है, तो उस पर मैं चावल फैलाना शुरू करती हूँ। इसे लेयर बाय लेयर हमें डालनी है। तो पहले एक लेयर में अच्छे से पूरी तरह फैला देती हूँ।
इसमें जो हमने धनिया पत्ता और पुदीना मिलाया है ना, उससे चावल की खुशबू बहुत ही अच्छी हो गई है। अब एक लेयर मिलाने के बाद इसके ऊपर फिर से धनिया पत्ता और पुदीने चावल के ऊपर फैला देती हूँ। अब इसके ऊपर मैं फिर से चावल का एक लेयर फैलाऊंगी। चावल फैलाने के बाद उसमें मैं फिर से वही सेम पत्ते डालूंगी। तो दो तीन बार ऐसा करें। यदि आपके पास ज़्यादा चावल है तो आप दो तीन बार करें, यदि कम है तो एक बार करें। यहाँ पर मैं जितनी भी चावल मेरे पास थी मैं उस सभी को इस बर्तन में डाल दी हूँ। अब ऊपर से मैं एक मुट्ठी धनिया पत्ता और आधी मुट्ठी पुदीने का पत्ता जो कट करके रखी थी वो मैं फैला देती हूँ। इन सभी को फैलाने के बाद मैं बोली थी ना कि प्याज को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करना है, तो ये वही प्याज है जिसे मैं बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन की थी और इसे मैं अब इसके ऊपर फैला देती हूँ। इसे आप जो है बीच में पत्ते जो आपने डाले हैं ना बीच में लेयर, उसके साथ भी थोड़ा सा फैला सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। तो अब जो मैं काजू फ्राई करके रखी थी उसे मैं टुकड़े टुकड़े कर दी, उसके बाद फैला रही हूँ। आप इसके साथ दूसरी अगर कोई ड्राई फ्रूट्स डालनी चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो इन सभी को करने के बाद इसमें मैं दो चम्मच जो दो से तीन चम्मच जो केसर वाले दूध थे ना उसे डालूंगी और इनको चारों तरफ अच्छे से फैलाना है ताकि इसका कलर, इसका स्मेल और इसका टेस्ट सभी आ जाए। तो इन सभी को फैलाने के बाद मैं देसी घी ली हूँ। अब उस देसी घी को भी हमें इसमें अच्छे से फैलाना है। जब हम इसे दम पे लगाएंगे ना, दम पे रखेंगे तो हीट की वजह से वो मेल्ट होगा और नीचे तक जाएगा। सभी चीज़ जो है एक दूसरे से मिक्स होके सबकी खुशबू और सबका स्वाद लाजवाब लगेगा। तो घी डालने के बाद अब इसमें केवड़ा का पानी डालना है, तो उसे बहुत ज़्यादा ना डालें, एक से डेढ़ चम्मच ही डालें। इससे खुशबू जो है बिरयानी की वो काफ़ी बढ़ जाती है, वो काफ़ी अच्छी लगती है। अब क्या करना है, इसे हमें दम पे रखना है। तो दम पे रखने के पहले इसे हमें चारों तरफ से सील करनी पड़ेगी। सील मैं यहाँ पर अल्मीनियम फॉइल से कर रही हूँ। यदि आप ये इस्तेमाल ना करना चाहें तो आप आटे को गूंद लें, उसके बाद उससे चारों तरफ सील कर दें। हमें ध्यान यही रखना है कि किसी भी तरह से इसकी स्टीम जो है वो बाहर नहीं आनी चाहिए। अब ये मैं सील करके इसके ऊपर ढक्कन रख दी हूँ अच्छे से। अब दूसरा स्टेप क्या करना है, यदि आपने पतली बर्तन ली है जिसका कि बेस जो है पतला है, तो आप इस तरह का कोई मोटा तवा ले लें और तवे को अच्छे से गर्म कर लें। हाई हाई फ्लेम पे रखें गैस को और इसके ऊपर जो है ये बर्तन को रख दें और इसे इसी तरह से आप 20 मिनट के लिए छोड़ दें। वो जब इसमें दम अच्छे से लगेगा तो चावल जो आधी कच्ची है वो पूरी तरह से पक जाएगी। मैं तवे का इस्तेमाल नहीं करूँगी क्योंकि जो मैं बर्तन ली हूँ उसका जो बेस है वो काफ़ी मोटा है, इसलिए मैं गैस को लो कर दूँगी, फ्लेम को लो करके उस पर ये 20 मिनट के लिए इसे दम करने दूँगी।
तो जब इसमें दम लग गया, 20 मिनट हो गए, उसके बाद ये देखिए हमारी बिरयानी किस तरह की लग रही है, मैं भी दिखाती हूँ। ऐसे मैं थोड़ा सा फैला के अंदर से थोड़ा निकाल के भी आपको दिखाती हूँ कि चावल कितने खिले खिले हैं और खाने में ये तो लाजवाब ही है। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं। यदि आपको मेरे चैनल पर कोई भी रेसिपी पसंद आती है या कोई टिप्स पसंद आता है, आप इस पर दोबारा आना चाहते हैं तो आप इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। बेल आइकन पर तीन जो ऑप्शन है ना, उसमें ऑल का ऑप्शन को ज़रूर दबा दें। अगले वीडियो में फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।